आज का सेशन स्टार्ट होने से पहले आप सभी को एक सवाल, क्या किसी देश की ताकत सिर्फ इस बात से लगाया जा सकता है कि उसकी सेना कितनी बड़ी है, या फिर इसमें कुछ अदर फैक्टर्स भी इन्वॉल्व होते हैं? अभी हाल ही में World Directory of Modern Military Aircraft ने एक report जारी करी जिसमें यह कहा गया कि Indian Air Force दुनिया की सिक्स्थ बेस्ट AirService है in terms of fire power. कुछ लोग कहते हैं कि थर्ड बेस्ट है, हालांकि ये report डिफरेंट एयर सर्विसेज को कंपेयर करके अपना एनालिसिस प्रेजेंट करती है। अगर देशों को कंपेयर करती तो ये रैंकिंग थर्ड होती। Hello everyone, I welcome you all to another informative session of Edicator. मेरा नाम है प्रखर शर्मा और इस यूट्यूब चैनल में हम डिस्कस करेंगे भारत को इफेक्ट करने वाले कुछ इंपॉर्टेंट इश्यूज को। तो स्टार्ट करते हैं हमारे आज के सेशन से। अब ये जो report जिस पे आज हम चर्चा कर रहे हैं इतनी ज़्यादा इंपॉर्टेंट न्यूज़ इसलिए है क्योंकि आईएएफ जो कि दुनिया की फोर्थ लार्जेस्ट एयरफोर्स एयरफोर्स है, उसने चाइना की PeoplesLiberationArmyAirForce से ज़्यादा बेहतर परफॉर्म किया है। भारत के पास 1645 एयरक्राफ्ट्स हैं जबकि चाइना के पास 2040 एयरक्राफ्ट्स हैं। इसके बावजूद भारत की रैंकिंग ज़्यादा बेहतर है। इस report की एनालिसिस पर अपनी ओपिनियन बनाने से पहले आइए जानते हैं कि ये report असल में है क्या। World Directory of Modern Military Aircraft एक कॉम्प्रिहेंसिव report बनाने वाली बॉडी है जिसका मेजर पर्पस है दुनिया की विभिन्न एयरफोर्स की स्ट्रेंथ को इवैल्यूएट करना and based on their analysis एक report जारी करना जिसमें ये बताया जाएगा कि दुनिया में जितने भी मिलिट्री एयर सर्विसेज हैं उनकी ताकत और उनकी खामियां क्या हैं। इस पूरे डेटा को कंपाइल करके ये बॉडी एक रेटिंग जारी करता है जिसको कहते हैं ट्रू वैल्यू रेटिंग। अब ये टीवीआर का डेटा किस फॉर्मूला या किस फैक्टर पे डिपेंड करता है? फैक्टर्स जैसे कि मॉडर्नाइजेशन, यानी किस देश के जो मिलिट्री एयर सर्विसेज हैं उसके पास कितने मॉडर्न एयरक्राफ्ट्स हैं, कितने मॉडर्न वेपन्स हैं, कितनी मॉडर्न ट्रेनिंग है प्रेजेंट थ्रेट को डील करने के लिए, या फिर लॉजिस्टिकल सपोर्ट उसका कैसा है, फॉरवर्ड एरियाज में जंग के मैदान में सप्लाईज पहुंचाने की कैपेबिलिटी क्या है, मिड एयर रिफ्यूलिंग जो एयरक्राफ्ट जिनको हवा में तेल भरा जा सकता है क्या वैसी कैपेसिटी उस एयर सर्विस के पास है या नहीं, या फिर एयर स्ट्रिप्स की अवेलेबिलिटी फॉरवर्ड एरियाज में है या नहीं, इसके अलावा अटैक हेलीकॉप्टर्स और अटैक एयरक्राफ्ट्स है या नहीं, एनिमी टेरिटरी में घुस के डीप स्ट्राइक मिशंस कंडक्ट करने वाले एयरक्राफ्ट जो होते हैं तो ऐसे तरह के एयरक्राफ्ट्स है या नहीं, और डिफेंसिव एयरक्राफ्ट्स यानी वो एयरक्राफ्ट्स जो अपने एयर स्पेस में ऑपरेट करके अपनी टेरिटरी को डिफेंड करने वाले जो एयरक्राफ्ट्स होते हैं क्या वैसे तरह के एयरक्राफ्ट्स है या नहीं, इस पर भी डिपेंड डिपेंड करता है।
ऐसे फैक्टर्स को एनालाइज करके टीवीआर कैलकुलेट करते हैं and based on this rating air force की रैंक डिसाइड करी जाती है। तो आप देख सकते हैं कि क्वांटिटी नहीं बल्कि क्वालिटी एक इंपॉर्टेंट फैक्टर है यहाँ। अपार्ट फ्रॉम दिस एक और इंपॉर्टेंट फैक्टर है जो कि मिक्स्ड वेराइटी ऑफ एयरक्राफ्ट कितने हैं। हर एयरक्राफ्ट एक ही तरह का नहीं होता, डिफरेंट टाइप्स ऑफ होते हैं एयरक्राफ्ट्स के। कुछ एनिमी टेरिटरी के अंदर घुस के हमला करते हैं, तो कुछ का रोल होता है एस्कॉर्ट मिशंस कंडक्ट करना, यानी एयर जो बड़े जहाज हैं उनको एक डिफेंसिव कवर प्रोवाइड करना, और अगर कोई उनके ऊपर कोई दूसरा जो वेपन्स हो गया या एयरक्राफ्ट है उस पर हमला करने आता है, उस बड़े जहाज पर हमला करने आता है, तो ये इंटरसेप्टर जहाज उस हमले को रोकते हैं। कुछ एयरक्राफ्ट्स का पर्पस होता है मिड में एयर रिफ्यूलिंग करना, तो कुछ का पर्पस होता है वेपन्स को सप्लाई करना। तो एक मिक्स्ड इन्वेंट्री इंपॉर्टेंट है हाई टीवीआर ऑब्टेन करने के लिए। अदर फैक्टर्स इंक्लूड करते हैं स्पेशल मिशन एयरक्राफ्ट्स। ये स्पेशल मिशन एयरक्राफ्ट्स क्या हैं? तो 1971 के युद्ध के बाद अनुमान लगाया जा रहा था कि पाकिस्तान अपनी हार का बदला बहुत जल्द लेगा। वहां की मिलिट्री पर नजर रखने के लिए भारतीय वायुसेना के एक एयरक्राफ्ट मिग 25 ने कंटिन्यूस बेसिस पर पाकिस्तानी एयर स्पेस में दाखिल होना शुरू किया। 1981 से 1997 तक ऐसे कई मिशंस कंडक्ट हुए जिसका पता पाकिस्तानी वायुसेना को बहुत बाद में चला। तो ऐसे स्पेशल टैक्टिकल एयरक्राफ्ट्स की तादाद कितनी है किसी भी वायुसेना में, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है टीवीआर रेटिंग में। Close air support aircraft, strategic bombers aircraft, ये अदर सच फैक्टर्स हैं। करंटली जिस तरह के हालात हैं एलएसी पर, इससे हमें राहत की सांस तो ज़रूर मिली है कि हमारी एयरफोर्स इतनी सक्षम तो है चाइना के एक मिस एडवेंचर को रोकने के लिए, लेकिन ऐसी बहुत सारी चीज़ें हैं जहां पर एयरफोर्स स्ट्रगल भी कर रही है। आज़ादी के बाद से ही इंडियन डिफेंस मैन्युफैक्चरर स्ट्रगल करते आए हैं होममेड एयरक्राफ्ट बनाने में। भारत में बना एच एफ मरूड पंडित नेहरू के ज़माने का बनाया गया एयरक्राफ्ट है जब जो कि कुछ खास कमाल नहीं कर पाया। इसके बाद सिंसियर एफर्ट्स करे गए होम ग्रोन एयरक्राफ्ट्स बनाने में, जैसे कि एच एल तेजस इसी डायरेक्शन में उठाया गया एक कदम था, लेकिन उस एयरक्राफ्ट को बनने में भी 30 साल से ऊपर का वक्त लग गया। शुरुआत तो ज़रूर हुई है, लेकिन अभी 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 एक लंबी दूरी तय करनी बाकी है। भारतीय वायुसेना लंबे अरसे से पुराने एयरक्राफ्ट ऑपरेट कर रही है और 60 साल से ज़्यादा वक्त बीत गया है इन एयरक्राफ्ट्स को रिप्लेस नहीं किया गया है। मिग 21 एक ऐसा ही एयरक्राफ्ट है जो कि सोवियत ज़माने का है। भारतीय वायुसेना में लगभग 800 से ज़्यादा मिग 21 ऑपरेट ऑपरेट किए जाते थे, लेकिन अब 400 से ज़्यादा उसमें दुर्घटनाग्रस्त हो चुके हैं और कई पायलट्स इसमें अपनी जान भी गंवा चुके हैं। 2006 में एक मूवी रिलीज हुई थी रंग दे बसंती के नाम की, उस जिसमें मिग 21 का इशू रेज हुआ था, लेकिन 17 साल बाद आज भी हालात वैसे के वैसे ही हैं।
मिग 21 को आज फेमसली फ्लाइंग कॉफिन या फिर विडो मेकर भी कहा जाता है क्योंकि इसकी क्रैश हिस्ट्री इस तरह की रही है। लीडरशिप का डिसीजन, एमएमआरसीए कॉन्ट्रैक्ट को लेकर, गवर्नमेंट टू गवर्नमेंट डील्स और ऐसे कई कारणों की वजह से मॉडर्नाइजेशन प्रोसेस एक बहुत ही स्लो पेस में चल रहा है। भारत की एयरफोर्स में फाइटर स्क्वाड्रन्स बहुत तेजी से डिक्लाइन हो रहे हैं। मॉडर्न कंडीशंस को लेकर अगर हमें एक टू फ्रंट वॉर से निपटना है, यानी पाकिस्तान और चाइना के एक कंबाइंड थ्रेट से अगर हमको निपटना है, तो भारतीय एयरफोर्स में 42 फाइटर स्क्वाड्रन्स की रिक्वायरमेंट है। यानी इस समय वायुसेना को 840 से ज़्यादा फाइटर जेट्स, मैं बड़े एयरक्राफ्ट या दूसरे तरह के ट्रांसपोर्ट एयरक्राफ्ट्स की बात नहीं कर रहा हूं, फाइटर जेट्स की बात कर रहा हूं, तो 840 फाइटर जेट्स की जरूरत है एक टू फ्रंट वॉर से निपटने के लिए। लेकिन अब वायुसेना की स्ट्रेंथ डिक्लाइन हो गई है और वो अभी 33 स्क्वाड्रन्स तक पहुंच गई है और जल्दी अगर कुछ नहीं किया गया तो ये स्ट्रेंथ और भी कम हो सकती है। तो आने वाले 5 से 10 साल बहुत क्रिटिकल होंगे हमारी एयरफोर्स के लिए। इसी के साथ हमारा आज का सेशन एंड होता है। उम्मीद करता हूं आपको ये सेशन पसंद आया होगा। comment करके हमें ज़रूर बताइएगा। लाइक करें, SHARE करें, SUBSCRIBE करें और हम आपसे मिलेंगे अगले सेशन में ऐसे ही किसी इंपॉर्टेंट इशू को डिस्कस करने। Thank you very much.